हेलो फ्रेंड्स माइशेप डॉक्टर जैदेव धामिल्या एंड गाइनेकोलोजिस्ट एंड इंफर्टिलिटी स्पेश्यालिस्ट राधा हॉस्पीटल एंड केंडोर आवियोप सेंटर सूरत्ती आज एक सरस्मिजाने विशही पर बात करिये आज विशही छे प्रेग्डेंसी रेवा माटे फ्यलोपियन ट्यूब जो ब्लोक होए तो सू सारवार होई शके मोटा बागे एक सजी ने द्वारा अटले के गरभाशी नी अंदर एक डाइबर हमावे ने पसी एक्सरेल लेवा मावे एना वड़े ख्याल आवे कि नड़ी ब प्रोसीजर चे मतलब एक नानी भी सर्जरी जेके जे माँ पीट माँ नानू कानू पाड़ी ने माँ दूरबी नाखवा मावे एना वड़े टीवी माँ जो मावे कि बनने नाड़ी खुली छे कि बंचे तो क्या कारणे बंचे तो लेप्रोस्कोपी करू जो यह पन घणा इसलब धर दिए रहा विकरे के साइब लेप्रोस्कोपी अमर्रे नथी करू ड कर डायरट करें दोने कड़का लेग्नसी रहा है प्रेग्मेश हो माँ चे फेलोपीय ना त्यूब नना ड़िईन ड्रांब यं रहती है बंचे म सत्रीबी यह-ड को करिंदर फेलोपीयो नेध तो दरेक केस मां IVF करूँ जरूरी नथी एवा केस मां लैप्रोस्कोपी वड़े पचास ती साइट टका केस मां फैलोपियन ट्यूब जे ब्लोकेज हो एक खोली शकाए छे अथवा ब्लोकेज थवानों कारण जाने शेक्टे मोटा बागी इंफेक्शन थवा थी ब्लोकेज जोई है अधरवाज आईवीएफ ना रिजर्ट कुब जोचा होता होई शे विजू लैप्रोस्कोपी करवाती घणी वर बीजा अन्य प्रोब्लम्स भी गरवाशेनी अंदर अथो गरवाशेनी बार रेला होई फॉर एक्जेंपल एंडोमेट्रोसिस तो एनी पड़ सारव होई तो राखी शेकाई दर वक्ते आईवीएफ होज करू जरूरी ना थी तो हमारा वीडियो मा यू जणाव माई वेचे कि फेलोपियन ट्यूब जो ब्लोक होई तो डायरेक आईवीएफ करू जरूरी ना थी पहला लैप्रोस्कोपी वड़े एनू मिदान अने सारवार जो फेलोपियन ट्यूब ब्लोक होई अने ओपन थाही ना शकेम होई तो ज आईवीएफ मा जवू जोई है हाँ कोई वार यह बने कि फेलोपियन ट्यूब ब्लोक होई ना करण साथे अन्य करण पन होई शेके फोर एक्जामपल पूरुस्ना शुक्रानों नी मात्रा तो मारा वीडियो ने वदूमा वदू लोको सुधी शेयर करी अब वेंध्यत्वनी सारवार ने वदू लोको लाप लई शके तो मारा वीडियो ने लाइक करो शेयर करो थेंक यू